हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल सांजा चुला तेहारं का सीजन शुरू हो गया है तो क्यों ना इस बार कुछ हेल्दी खाया जाए तो मैं आप सबके लिए सिर्फ दो इंग्रीडियंट्स से यह यम्मी पेडे बनाऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो इसके लिए मैंने इंग्रीडियंट्स लिये हैं एक लिटर फुल क्रीम दूध है अधा कपचीनी और इलाइची पाउडर एक लिटर दूध को मैं कडाई में डाल गी हूँ और इसको एक वाले आने तक मैं हाई फ्लेम पर रखूँगी और उसके बाद मैं इसको लोग गैस पर कर दूँगी और दूध को हम लगातार चलाते रहेंगे तांके ये नीचे ना लग जाए हाई फ्लेम पर एक वाल आ गया है तो अब मैं गैस को मिडियम टू लोग पर कर दूँगी और इसको हम दूध को लगातार चलाते रहेंगे तांके ये नीचे ना लग जाए और जो साइड पर मलाई आएगी उसको भी उतार के बीच में ही मिलाते रहेंगे और इसको गाड़ा होने तक मैं पकाऊंगी दूध गाड़ा होना शुरू हो गया है लेकिन अभी इसको मैं और गाड़ा करूंगी और लगातार चलाती रहेंगे दूध गाड़ा होना शुरू हो गया है तो अभी इसको मैं और भी पकाऊंगी और हम इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि यह नीचे ना लग जाए और अब मैं इसमें एड़ कर रही हूं शुगर अब मैं इसमें एड़ कर रही हूं इलाइची पाउडर दूध हमारा गाड़ा हो गया है तो अब मैं गैस को आफ कर देंगी और वाम होने पर इस मेटीरियल के छोटे-छोटे पेड़े बना लूँगी मेटीरियल वाम हो गया है तो अब मैं इसके पेड़े बनाऊंगी हातों पे थोड़ा सा ओइल लगा लेंगे और सेंटर से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और इसी तरह से मैं सारे पेड़े बना लूँगी डिलिशियोस पेड़े बनके तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जुरूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें